हेलो प्यारे बच्चों, तो हम लोग class 9th का एक्चुअल स्टार्टिंग जो है अब करने वाले हैं और चैप्टर का नेम है मोशन। ठीक है, मोशन आपका पहला चैप्टर है जो एनसीईआरटी के हिसाब से है। ओके ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं मोशन। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि मोशन होता क्या है। हुँ? चलिए, तो मान लो भाई कि एक बुजुर्ग व्यक्ति यहाँ पर खड़ा है, ठीक है, ओल्ड मैन, ओल्ड मैन यहाँ पे खड़ा है और ये जो है एक बच्चे को, एक छोटे बच्चे को देख रहे हैं। ये ओल्ड मैन इस छोटे बच्चे को देख रहे हैं कि ये क्या कर रहा है। तो वो देखते हैं कि भाई पहले जो है ये इसके पाँच मीटर की दूरी पे था, फिर ये थोड़ा और आगे बढ़ गया, ठीक है, फिर और थोड़ा आगे बढ़ गया और ये बढ़ते जा रहा है। हम्म, पाँच मीटर और आगे बढ़ गया, फिर पाँच मीटर और आगे बढ़ गया, फिर और पाँच मीटर आगे बढ़ गया। तो इस ओल्ड मैन को क्या लगेगा कि ये जो है लड़का, बॉय है ना, वो कंटिन्यूअसली क्या कर रहा है, अपना पोजीशन चेंज कर रहा है। इससे इसका पोजीशन पहले कितने पे था, पाँच मीटर पे। जब ये यहाँ आ जाएगा तो इसका पोजीशन कितना हो गया, दस मीटर हो गया। जब ये यहाँ आ गया तो इसका पोजीशन क्या हो गया, पंद्रह मीटर हो गया। जब ये यहाँ आ गया तो इसका पोजीशन क्या हो गया, बीस मीटर हो गया। तो आप क्या देख रहे हो बेटा, लगातार जो है ना इस बॉडी की, इस बॉय की पोजीशन क्या हो रही है, चेंज हो रही है। ठीक है, तो जब ऐसा होता है कि देखने वाले को कोई दूसरी चीज है ना ऐसा नजर आता है कि वो लगातार अपने पोजीशन को चेंज कर रहा है, तो हम कहते हैं कि वो बॉडी मोशन में है। ठीक है, तो व्हाट इज मोशन? तो मोशन को हम अगर डिफाइन करना चाहते हैं तो if a body is continuously changing, continuously changing its position, its position with respect to, with respect to some reference, reference, then the body is said to be in motion. तब हम कहेंगे कि बॉडी क्या है, मोशन में है। ठीक है बेटा। दूसरा चीज, अगर ऐसा नहीं हुआ, ठीक है, अगर ऐसा नहीं हुआ, ये लड़का जो है लगातार यहीं पे बैठा हुआ है, ठीक है, यहीं पे बैठा हुआ है, तो इसके बीच की जो गैप है वो हमेशा क्या रहने वाली है, पाँच मीटर ही रहने वाली है। ना ओल्ड व्यक्ति चल रहा है ना ये बॉय चल रहा है, दोनों के बीच में जो पोजीशन है वो कोई चेंज नहीं हो रहा है। ठीक है, ऐसे सिचुएशन में हम क्या कहेंगे कि बॉय जो है वो रेस्ट में है। तो इसका जस्ट अपोजिट कर लो, हम्म, कि अगर बॉडी अपना पोजीशन चेंज नहीं कर रहा है, if a body is not changing, not changing its position with respect to, with respect to some reference, reference, then body is in rest. तब हम क्या कहेंगे, बॉडी किसमें है, रेस्ट में है। तो ये दो बातें आपको अच्छे से समझ में आ गई बेटा कि मोशन क्या है और रेस्ट क्या है। अगर पोजीशन कंटिन्यूअसली चेंज हो रहा है तो मोशन में है, और अगर कंटिन्यूअसली चेंज नहीं कर रहा है तो वो क्या है, रेस्ट में है। लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपको समझना जरूरी कि ये डिसाइड कौन करेगा कि कोई चीज मोशन में है या नहीं है, कोई चीज रेस्ट में है या नहीं है। तो उसके लिए कोई ऑब्जर्वर चाहिए, कोई रेफरेंस चाहिए। देखो मैं बार-बार क्या कर रहा हूँ, एक वर्ड यूज कर रहा हूँ, क्या चीज, रेफरेंस, है ना। कोई रेफरेंस होना जरूरी है, है ना, जिसके रिस्पेक्ट में आप देख सकते हो कि बॉडी मोशन कर रहा है या रेस्ट में है। ठीक है, तो तीसरा जो टर्म है हमको सीखना चाहिए वो है रेफरेंस। ठीक है, तो रेफरेंस वो चीज है जिसके रिस्पेक्ट में हम मोशन को ऑब्जर्व करते हैं। ठीक है, वो कोई प्लेस हो सकता है, ऑब्जेक्ट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो प्लेस और ऑब्जेक्ट, the, the place और object with respect to which, with respect to which motion is, motion is studied is called reference, is called reference. इसको और बेहतर ढंग, ढंग से समझना है तो ऐसे समझ सकते हो बेटा, जैसे कि मान लो आपसे कोई आपका एड्रेस पूछता है तो हमेशा आप कोई ना कोई एक, क्या बोलते हैं, फेमस चीज लगाते हो वहाँ पर, है ना, कि भाई हमारा जो घर है वो रेलवे स्टेशन के पास में है, रेलवे स्टेशन के पीछे है, रेलवे स्टेशन के सामने है, पोस्ट ऑफिस के पीछे है, फलाने हॉस्पिटल के पीछे है, ऐसा, है ना। इस तरीके से हम बोलते हैं। तो जब मैं ये बोलता हूँ कि मेरा घर बस स्टैंड के बाजू में है, तो इसका मतलब ये तो नहीं है हमारा क्या मैं आपको बस स्टैंड बुलाना चाहता हूँ। नहीं, मेरा मतलब ये है कि आप उसका रेफरेंस लो बस स्टैंड का, क्योंकि बस स्टैंड ज्यादा फेमस चीज है, ठीक है। तो उसका रेफरेंस लेकर के आप मेरे घर तक आसानी से पहुँच सकते हो। तो रेफरेंस का मतलब यही होता है कि उसके रिस्पेक्ट में आपको देख सकते हो कि मैंने बोला बस स्टैंड के पीछे, तो भाई बस स्टैंड आना है और उसके पीछे चले जाना है, है ना। तो ये एक रेफरेंस लिया आपने। लाइक वाइज आपको मोशन या रेस्ट पता करने के लिए आपको एक रेफरेंस की जरूरत पड़ती है, एक ऑब्जर्वर की जरूरत पड़ती है, ठीक है। अब अगर मैं बोलूं कि बेटा कौन कोई चीज मोशन में है, कोई चीज रेस्ट में है, कैसे पता करोगे, ठीक है। अगर आपका फ्रेंड है कोई, है ना, अगर एक फ्रेंड है वो आपके बाजू में बैठा हुआ है, तो वो जो फ्रेंड है वो रेस्ट में है, मोशन में है, कैसे पता चलेगा? तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको समझ लेना है, एक नोट लिख देता हूँ मैं कि कोई चीज मोशन में है या रेस्ट में है, ये जो है एक रिलेटिव टर्म है। मोशन और rest are relative terms, not motion और rest are relative terms, not absolute, not absolute, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने देखो क्या या वर्ड यूज किया, रिलेटिव एंड एब्सोल्यूट, ठीक है। तो रिलेटिव मतलब होता है कि जिसको हमेशा हम आप कंपेयर करके बताते हो, है ना, और एब्सोल्यूट मतलब जिसकी वैल्यू हमेशा वैसी ही रहती है, वो बदलती नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ कि आप, आप मान लो दो भाई हो घर में, ठीक है, दो भाई हो या दो सिस्टर हो, ठीक है। मैं पूछूँ कि आप दोनों में किसकी हाइट ज्यादा है, तो आप बताओगे भाई ये इसकी हाइट ज्यादा है। मान लो, अ, रितु और रीता ऐसा दो सिस्टर है, उसमें रितु की हाइट मान लो 160 सेंटीमीटर है और रीता की, अ, हाइट समझो 150 सेंटीमीटर है। तो कोई भी कंपेयर करके बोल देगा भाई कि जो रितु है वो बड़ी है रीता से, रितु जो है वो लंबी है रीता से, हाँ। तो in comparison with Rita, Ritu क्या है, बड़ी है। लेकिन क्या दुनिया में हर किसी से बड़ी है रितु? रितु नहीं ना, हर किसी से बड़ी नहीं है। वो उसके एक से वो बड़ी हो सकती है, दूसरे से छोटी भी हो सकती है। ये तो डिपेंड करता है ना कि हम उसको किसके साथ कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो in the same way, in the same way जो, अ, रेस्ट और मोशन है, ये डिपेंड करता है कि हम उसको किसके साथ कंपेयर कर रहे हैं, कौन देख रहा है उसको, हाँ, कौन देख रहा है इसको। फॉर एग्जाम्पल चलो मैं बोलता हूँ कि भाई ये एक ट्रेन है, ठीक है, ये एक ट्रेन है और ये आपका प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म, ठीक है, यहाँ पर एक चाय वाला है, चाय वाला मोदी जी है, मोदी जी, मोदी जी चाय वाले हैं ना, ठीक है, तो यहाँ मोदी जी हैं, ठीक है, और यहाँ पर आप और आपके फ्रेंड ऐसे बैठे हुए हैं अपनी जगह पर। तो बेटा जब ये ट्रेन चलेगी, है ना, जब ये ट्रेन चलेगी तो आप और आपके फ्रेंड के बीच का जो पोजीशन है वो चेंज होगा कि नहीं होगा? आपके रिस्पेक्ट में आपके फ्रेंड के बीच का पोजीशन चेंज हो रहा है क्या? हाँ, जब ट्रेन चल पड़ी तो आप अपनी सीट पे बैठे, वो अपनी सीट पे बैठे, दोनों अपनी अपनी जगह पे बैठे हुए हैं, कोई पोजीशन चेंज नहीं हो रहा है। तो आपके लिए ये जो आपका फ्रेंड है वो किसमें है? रेस्ट में है। लेकिन इस चाय वाले के लिए, मोदी जी के लिए, है ना, ये ट्रेन आगे बढ़ रही है, ट्रेन आगे बढ़ रही है तो आपका फ्रेंड भी आगे बढ़ रहा है, तो इसको क्या नजर आएगा? ये मोशन में। तो भाई एक ही फ्रेंड एक ही समय पर एक के लिए रेस्ट में है, दूसरे के लिए मोशन पे है, है ना। अगर ये एब्सोल्यूट चीज होता तो हर हाल में दोनों सेम ही होता, लेकिन चूँकि ये रिलेटिव है इसलिए इसके देखने पर ये रेस्ट में है और इसके देखने पर ये मोशन पे है, ठीक है। तो मोशन या रेस्ट जो है वो रिलेटिव टर्म्स है, एब्सोल्यूट नहीं है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि उसको कौन ऑब्जर्व कर रहा है, ठीक है। तो अगर ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में उसका पोजीशन चेंज नहीं हो रहा है तो वो रेस्ट में है, और अगर पोजीशन चेंज हो रहा है तो वो मोशन में है, ठीक है। अगर आपको बोलूं कि भाई दीवार जो आपके घरों की दीवारें हैं, दीवारें हैं वो रेस्ट में है या मोशन में है, तो आपका क्वेश्चन होना चाहिए, आंसर नहीं होना चाहिए, आपका क्वेश्चन होना चाहिए कि सर किसके रिस्पेक्ट में देखने बोल रहे हो, ठीक है। अगर मैं अभी बैठ के देख रहा हूं तो मेरा दीवार जो है वो क्या है, रेस्ट में है। लेकिन अगर मान लो हम किसी दूसरे प्लानिट से जाकर के हम अर्थ को देखें तो अर्थ पूरा का पूरा ही घूम रहा है, तो उसके साथ हमारा वॉल भी घूम रहा है। तो ये डिपेंड करता है कि हम कहाँ से देख रहे हैं ना, ऑब्जर्व कौन कर रहा है, ठीक है। तो मोशन या रेस्ट जो है वो रिलेटिव टर्म्स है, एब्सोल्यूट टर्म्स नहीं है, ठीक है। तो अभी तक हमने चार चीजें सीखा, मोशन क्या होता है, रेस्ट क्या होता है, रेफरेंस क्या होता है, एंड मोशन और रेस्ट जो है वो रिलेटिव टर्म्स है, एब्सोल्यूट नहीं है। अब आगे बढ़ेंगे हम लोग और बात करते हैं कि भाई जब मोशन करना चालू किया, मोशन करना चालू किया मतलब पोजीशन चेंज करना चालू किया, तो जब मोशन पोजीशन चेंज करोगे, है ना, एक जगह से दूसरे जगह तक जाओगे, फॉर एग्जाम्पल आप अपने घर से निकलते हो और अपने स्कूल को जाते हो, ठीक है, तो आप इस दौरान कोई ना कोई एक रास्ता फॉलो करोगे बेटा, ठीक है, एक ऐसा कोई रास्ता फॉलो करोगे।
ठीक है, ऐसे करके एक रास्ता फॉलो करोगे। ठीक है, इस दौरान जब आप यहाँ से यहाँ जाओगे तो ये सारे डिस्टेंसेस आपको ट्रेवल करना पड़ रहा है, है ना, इसको आपको कवर करना पड़ेगा, इस लेंथ को कवर करना पड़ेगा। ठीक है, तो आप जब ट्रेवल करते हो उस दौरान जो भी पाथ फॉलो करते हो उस पाथ की जो लंबाई होती है उसको हम लोग कहते हैं distance, distance, या फिर हम दूसरे शब्दों में इसको पाथ लेंथ कह सकते हैं, पाथ लेंथ। तो अगला टॉपिक है हमारा distance या पाथ लेंथ। ठीक है, चलिए, तो क्या होता है भाई distance या पाथ लेंथ? तो हम कह सकते हैं total length of path, length of path travelled by, travelled by an object during its motion, during its motion is called distance और पाथ लेंथ। क्या कहते हैं? Distance और पाथ लेंथ। ठीक है बेटे, जो distance या पाथ लेंथ है इसको हम लोग it is denoted by, या तो हम डी से शो कर सकते हैं या फिर एक्स से शो कर सकते हैं। कोई जरूरी नहीं कि इसी से करें, आपका जो मन करे उससे कर सकते, लेकिन जनरली अपन क्या करते हैं, डी या एक्स से शो करते हैं। ठीक है, ये जो है बेटा scalar quantity, it is a scalar quantity, है ना। आप सभी को याद हो गया होगा स्केलर क्वांटिटी क्या होता है। तो भाई स्केलर क्वांटिटी वो होता है जिसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। ठीक है, इसका जो एसआई यूनिट होता है बेटा, इट्स एसआई यूनिट is, इसका एसआई यूनिट होता है बेटा, लेंथ है ना, तो लेंथ का क्या होगा बेटा, एल होगा, है ना, सॉरी मीटर होगा, तो its SI unit is metre. Metre को कैसे शो करते हैं बेटा, स्मॉल एम से। ठीक है, और इसका dimensional formula, its dimensional formula is, अब देखो डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है, डायमेंशनल फॉर्मूला, डायमेंशनल फॉर्मूला देखो आगे हम जितनी भी क्वांटिटीज पढ़ेंगे ना, मैं सब में ये चार चीजें आपको लिखाऊँगा। ठीक है, सब में कि भाई इसको काहे से डिनोट करते हैं, ठीक है, ये कैसी टाइप की क्वांटिटी है, उसका यूनिट क्या होगा और उसका डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा। तो जैसा कि मैंने बोला कि क्वांटिटी जो है दो है, है ना, एक फंडामेंटल, ओके बेटा।
ओके, क्या बोला मैंने? क्वांटिटी कितने होते हैं? दो टाइप के होते हैं, एक फंडामेंटल, फंडामेंटल और दूसरा आप डिराइव्ड करते हो, है ना, डिराइव्ड। ठीक है, तो याद करो कितने फंडामेंटल पढ़े थे बेटा? लेंथ एसआई में, है ना, लेंथ, मास, टाइम, टेम्परेचर, इस तरीके से हमने सात क्वांटिटी पढ़े थे। तो लेंथ को जो है ना, ठीक है, लेंथ को हमेशा ऐसा बड़ा लिखने से अच्छा है हम इसको शॉर्ट में कैपिटल एल लिखें। मास को हम क्या करें, कैपिटल एम से शो करें, और टाइम को हम क्या करें, कैपिटल टी से शो करें। ठीक है, ऐसा कर देते हैं। ओके, तो जो भी क्वांटिटीज होगी हम क्या कर सकते हैं, उसमें जो भी क्वांटिटीज आती है, लेंथ, मास, टाइम, टेम्परेचर, जो भी चीजें आती है उसको ऐसे शॉर्ट से दिखाएँगे। ठीक है, तो इससे क्या हो जाता है, डायमेंशनल फॉर्मूला बन जाता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मैं बोलता हूँ स्पीड। स्पीड क्या होता है बेटा, distance अपॉन टाइम। अब distance क्या है, distance यानी लेंथ, distance यानी लेंथ और टाइम। तो बेटा लेंथ क्या है, लेंथ को शॉर्ट में कैसे लिखेंगे, एल से, और टाइम को शॉर्ट में कैसे लिखेंगे, टी से। तो ये क्या हो गया, एल टी, टी ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा बेटा, माइनस वन। ठीक है, तो इसका डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो गया, एल टी माइनस वन, है ना। कभी कभी इसको ऐसे भी लिख देगा, M zero L T minus one. इसका मतलब क्या हुआ, एम नहीं है, एम पर जीरो है, एम नहीं है, तो या तो एल टी माइनस वन या L M zero L T minus one ऐसा लिख सकते हो। तो in the same way dimensional formula length, uh, uh, distance का क्या हो जाएगा, तो जैसा कि मैंने बोला distance यानी क्या, लेंथ, है ना। ये देखो फॉर्मूला क्या है, टोटल लेंथ ऑफ पाथ। तो लेंथ ही तो है, तो लेंथ को किससे दिखाते हैं, एल से। तो इसका भी डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा बेटा, एल। या तो ऐसे लिखे या फिर हम एम नहीं है जीरो, एल है और क्या नहीं है, टी नहीं है, तो M zero L T zero, ये और ये क्या हुआ, सेम चीज हुआ, लिखने का अलग-अलग तरीका हुआ। ठीक है, तो हर एक क्वांटिटी का हम डायमेंशनल फॉर्मूला और ये चार चीजें अपन अक्सर पढ़ा करेंगे। तो distance समझ में आ गया बेटा। distance बेसिकली क्या है, आप जैसे जैसे रास्ते से गुजर रहे हो, जिस जिस भी किसी रास्ते से गुजर रहे हो, उन रास्ते की लंबाई को आपको क्या करते चले जाना है, ऐड करते चले जाना है। ठीक है, आपको टोटल पाथ लेंथ मिल जाएगा, distance मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो हम एक दो एग्जाम्पल्स लेकर के समझेंगे कि distance कैसे कैलकुलेट करना है। How to find distance, ठीक है, how to find distance.
क्वेश्चन। तो बेटे मान लो कि एक स्क्वायर फील्ड है जिसकी साइड लेंथ कितनी है, टेन मीटर है। आपको बोला जाता है कि या, यहाँ से आप चलना शुरू किए, ठीक है, यहाँ गए, फिर यहाँ गए, ए से चले थे, बी से चले थे, सी को पहुँचे, ठीक है। अब आपसे पूछता है कि ए से जब आप सी को गए तो कितना distance ट्रेवल किए, distance from A to C. तो बेटा आपको क्या करना है, आप जैसे जैसे गए हो उन सारे लेंथ को ऐड करते चलना है। ये चूँकि स्क्वायर है तो बेटा ये भी क्या होगा, टेन मीटर होगा। तो पहले आपको कितना चलना पड़ा होगा, टेन मीटर चलना पड़ा होगा ए टू बी, फिर आपको टेन मीटर चलना पड़ा बी टू सी, तो टोटल कितना हो गया बेटा, ट्वेंटी मीटर, ठीक है। तो distance कैसे फाउंड करना है, फाइंड करना है, सारे distance सारे लेंथ्स को मेजर कर देना। अगर आपसे बोलता है कि फिर इसके बाद आप और आगे बढ़े और फिर वापस यहीं पर आ गए, तब फिर आपने क्या किया, ये दस चला, ये दस चला, ये दस चला, ये दस चला, फिर आपका क्या हो जाता बेटा, फोर्टी मीटर हो जाता आंसर, ठीक है। तो distance मीन्स आपको जिधर जिधर से गुजरे हो उन सारे लेंथ को लेना है, ऐड करना है, और इस तरीके से आपको distance मिल जाता है। क्लियर। चलो आगे एक और एग्जांपल लेते हैं। क्वेश्चन मान लो आपको बोलता है बेटा an athlete, athlete runs on a circular track, circular track of radius seven meter, ठीक है। Find distance travelled by him in part A one round, second two and half round, ऐसा है ना, इस तरीके का क्वेश्चन हो। तो बेटा इसका कैसे सॉल्व करेंगे, तो आपको पता है सर्कुलर ट्रैक मतलब सर्कल जिसका रेडियस कितना है, देखो आपके में सेवन मीटर दिया हुआ है, ठीक है, सेवन मीटर। जब मैं कहता हूँ वन राउंड ठीक है, तो वन राउंड का मतलब क्या होता है बेटा, कहीं से भी आपने जहाँ से भी स्टार्ट किया आपको वापस से घूम करके क्या होना है, वहीं पे आना है। ठीक है बेटा, तो आपको कैसे कैसे चलना पड़ा, ये पूरा बाउंड्री चलना पड़ा है ना। तो आप बताओ बेटा, एक सर्कल की बाउंड्री कितनी होती है? हाँ, वन राउंड में आपको कितना चलना पड़ेगा? तो आपको सरकमफेरेंस चलना पड़ेगा। सरकमफेरेंस का क्या फॉर्मूला होता है बेटा, टू पाई आर. ठीक है, तो आपको एक चक्कर में कितना चलना पड़ा, टू पाई आर चलना पड़ा। यही हो गया आपका क्या, distance. ठीक है, तो एक चक्कर में टू पाई आर चलना पड़ा। अब मान लो बेटा कभी आपको इससे ज्यादा चक्कर चलने पड़े, एन दो चक्कर चलना पड़ेगा तो दो बार टू पाई आर चलना पड़ेगा, तीन चक्कर चलना है तो आपको three times two pi r चलना पड़ेगा। अगर आपको एन टाइम्स चलना हो, ठीक है, एन राउंड में distance travelled, distance travelled in N rounds, तो फिर क्या होगा भाई, एक राउंड में टू पाई आर था तो एन राउंड में क्या होगा, इंटू एन कर लेंगे। ठीक है बेटा, तो ये एक जनरल फॉर्मूला टाइप का हो गया हमारा कि सर्कुलर ट्रैक रहेगा, ठीक है, सर्कुलर रास्ता रहेगा, तो एन राउंड में हमें कितना चलना पड़ेगा, इतना चलना पड़ेगा। अब देखो इसका पहला पार्ट, फर्स्ट पार्ट में हमें क्या निकालना था, वन राउंड में निकालना था, तो वन राउंड में एन बराबर क्या हो गया, वन, तो ये क्या बचा टू पाई आर. पाई क्या होता है बेटे, बाईस बटा सात, और आर आपके पास क्या है सात, तो ये कितना हो गया forty four metre. Second part में क्या बोल रहा है आपको, कितना चलना है आपको, two and half round. Two and half round को क्या लिख सकते हो बेटा, टू एंड हाफ ऐसे फाइव बाई टू। तो बेटे एन इस बार अपना क्या हो गया, ये एन हो गया नंबर ऑफ राउंड्स, तो अब की बार क्या हो जाएगा five by two into two pi r, यानी बाईस बटा सात इंटू सात, ये गया ये गया ये गया ये गया, कितना हो गया बेटा, हम्म, एक सौ दस हो गया क्या। तो आपने इस बार जो चला वो चला एक सौ दस मीटर। ठीक है, तो कभी भी सर्कुलर ट्रैक रहे तो क्या फॉर्मूला लगाएँगे बेटा, ये फॉर्मूला लगाएँगे two pi r into N, है ना, distance travelled in N circular rounds, two pi r into N. जितने नंबर ऑफ राउंड्स दिए रहेंगे वो लिख लेंगे और जितना रेडियस होगा वो लिख लेंगे। हम्म, चलो एक और एग्जांपल दूँगा, करके दिखाओ। तो question, if an athlete, athlete travels one and half round of a circular track of radius 14 meter, then find distance travelled by him, distance travelled by him. ठीक है, डायग्राम बना देता हूं। रेडियस कितना है, this time radius is 14 metre. ठीक है, ये आपको सॉल्व करना है, डाउट सेशन में आपको आंसर बताना है। ठीक है, आ, बन गया तो अच्छी बात है, नहीं बना तो वी विल डिस्कस। ठीक है, तो ये हो गया बेटा distance कैलकुलेट करने का तरीका। आगे और भी बहुत सारे सवाल हम ऐसे बना सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपका जो, अ, लेट्स से कि a farmer is travelling along the boundary of, along the boundary of his square field, field की शेप कैसी है, स्क्वायर है, square field of side length, side length A बराबर 20 मीटर। ठीक है, a farmer is traveling along boundary of his square field of side length 20 meter, then find distance traveled by him, distance traveled by him, then find distance traveled by him in part A. Part A ले लेते बेटा 1 राउंड, पार्ट बी ले लेते हैं 2 एंड हाफ राउंड, ऐसा। चलो ठीक है, तो ये भी आपका होमवर्क रहा, डाउट सेशन में आप मुझे करके दिखाएंगे। ठीक है, एक और एग्जांपल ले लेता हूं। एग्जांपल मान लो कि ये एक रास्ता है, स्ट्रेट रोड है, देन यहाँ पर एक चौराहा है, गोलंबर टाइप का होता है ना रोड पे, है ना, इस तरीके का है। मान लो ये distance 100 मीटर है ये distance भी 100 मीटर है और इसका रेडियस सेवन मीटर है, ठीक है, इसका रेडियस सेवन मीटर है। कोई बंदा ए से जब बी को जाएगा, ठीक है, ए से बी को जाएगा तो कैसे जाएगा बेटा सोचो, या तो या तो ऐसे जाके ऐसे जाके ऐसे जाएगा, या फिर ऐसे जाके ऐसे जाके ऐसे जाएगा, ठीक है। तो कितना distance चलना पड़ेगा, है ना, आपको क्या फाइंड करना है, distance कितना चलना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया बेटा distance फाइंड करने का तरीका। ओके, तो अच्छे से समझ में आ गया बेटा कि distance क्या चीज है, distance का यूनिट क्या है, distance का कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो बेटा, distance तो हमें समझ में आ गया कि ये क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी है यानी आपको क्या दिया रहेगा, सिर्फ मैग्नीट्यूड दिया रहेगा। जैसे मैं कहता हूं कि 25 किलो, मेरा घर 25 किलोमीटर दूर है, मेरा घर क्या है, 25 किलोमीटर दूर है, तो ये क्या है, distance है, this is distance, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसके साथ डायरेक्शन भी बताऊं कि मेरा घर 25 किलोमीटर यहां से नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ वेस्ट ऐसा है, तो आपको क्या एग्जैक्ट आइडिया मिलेगा कि मेरा घर कहाँ है, ठीक है। इसमें आपको मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है। तो जब मैग्नीट्यूड के साथ डायरेक्शन आ जाता है तो एक नई क्वांटिटी बनती है, हम कहते हैं उसको displacement, है ना। इस बार आप क्या हो रहे हो, एक नॉन डायरेक्शन में आप चल रहे हो, तो this is displacement. So next quantity is displacement. चलो समझते हैं कि displacement क्या होता है, बहुत ही अच्छी चीज है। हम्म, चलो displacement, तो let's say कि बेटा ये आपका घर है और ये आपका स्कूल है। तो आपके घर से स्कूल जाने के, है ना, हो सकता है कई सारे रास्ते हो, हो सकता है कि नहीं, हो सकता है, जरूर हो सकता है, कई सारे रास्ते हो सकते हैं। एक मान लो सीधा सीधा रास्ता है, है ना, ये रास्ता नंबर एक है। एक रास्ता थोड़ा घुमा फिरा के है, ठीक है, इस तरीके का है रास्ता नंबर दो। और तीसरा रास्ता तो बहुत ही ज्यादा घुमा घुमा के है, ठीक है, ऐसे मस्त ऐसे घुमा घुमा के है, ये तीसरा रास्ता है।
ठीक है, घर से स्कूल जाने की। अब देखो क्या होता है, जब आपको जाने की बहुत जल्दी होती है, है ना, जब आपको बहुत जल्दबाजी में जाना होता है तो आप क्या करते हो, शॉर्टेस्ट पाथ को लेते हो। सबसे छोटे तीनों रास्ते में सबसे छोटा कौन सा दिख रहा है, ये वाला, तो आप कौन सा रास्ता फॉलो करोगे, ऐसा वाला। कभी थोड़ा सा आपको वॉक करने का मन हो रहा है तो आप थोड़ा लंबा रास्ता ले लोगे, ये वाला रास्ता ले लोगे। कभी आप किसी फ्रेंड के साथ जा रहे हो, है ना, किसी फ्रेंड के साथ जा रहे हो, मजा आ रहा है, तो आप सबसे लंबा रास्ता लेकर के भी जा सकते हो, है ना। आ रही बात समझ में? तो अगर आप इस रास्ते से जाओगे, है ना, इस रास्ते से जाओगे तो इस रास्ते की लंबाई चलनी पड़ेगी आपको, है ना, इस रास्ते की लंबाई चलनी पड़ेगी। अगर आप इस रास्ते से जाते हो तो आपको इस रास्ते की जो भी लंबाई होगी वो ट्रेवल करनी पड़ेगी, और अगर इस रास्ते से चलोगे तो इस रास्ते की जो भी लंबाई है वो चलनी पड़ेगी। मतलब यहाँ मुझे अलग distance ट्रेवल करना पड़ेगा, यहाँ मुझे अलग distance ट्रेवल करना पड़ेगा, और यहाँ मुझे अलग distance ट्रेवल करना पड़ेगा। मतलब मैं कौन सा रास्ता चूज करता हूँ, मैं कौन सा पाथ फॉलो करता हूँ, इस पर डिपेंड करता है कि मेरा distance क्या होगा। लेकिन अगर अब आपसे कोई पूछे कि बेटा आपको जाना था घर से स्कूल, है ना, कहाँ जाना था, घर से स्कूल जाना था, तो क्या करोगे आप कि सबसे कम दूरी तय करते हुए आप स्कूल पहुँच जाओ। तो उसके लिए आप क्या करोगे बेटा, देखो किसी भी दो पॉइंट के बीच में, किसी भी दो पॉइंट के बीच में जो शॉर्टेस्ट लेंथ पॉसिबल होता है वो होता है स्ट्रेट लाइन। ठीक है, स्ट्रेट लाइन जो होता है वो शॉर्टेस्ट distance होता है। तो इस घर से इस स्कूल के बीच का जो शॉर्टेस्ट distance होगा वो क्या होगा बेटा, ये वाला होगा, ये स्ट्रेट लाइन। आ रही बात समझ में? तो ये वन, ये टू और ये थ्री, तीनों रास्ते में से मेरे लिए सबसे छोटा रास्ता क्या है, वन है। सबसे छोटा रास्ता क्या है, वन है, क्योंकि वो स्ट्रेट लाइन distance है। ठीक है, तो बेटे आप चाहे इधर से गए, इधर से गए, इधर से गए, मैं अगर यहाँ से जाता हूँ तो भी मेरा शॉर्टेस्ट लेंथ यही है। मैं अगर इधर से जाता हूँ और मुझसे पूछा जाता है शॉर्टेस्ट distance क्या है, तो शॉर्टेस्ट distance तो यही है बाबा, है ना। मैं इधर से जाता हूँ और मुझसे पूछा जाता है शॉर्टेस्ट distance क्या है, तो शॉर्टेस्ट distance तो यहीं पे है। तो देखो रास्ता भले अलग-अलग है, रास्ते के अलग-अलग होने से आपका distance अलग-अलग हो जा रहा है, लेकिन एक चीज का आंसर नहीं बदल रहा है और वो है कि शॉर्टेस्ट लेंथ। ठीक है, शॉर्टेस्ट लेंथ सिर्फ किस पे डिपेंड कर रहा है, देखो एक आपका जो जहाँ से आप चले थे और जहाँ पे आप गए थे, जब तक ये नहीं बदलेगा ये शॉर्टेस्ट लेंथ नहीं बदलेगा। तो displacement जो है वो क्वांटिटी है जो कहता है कि क्या शॉर्टेस्ट distance है between initial position and final position. ठीक है, तो what is displacement? The shortest distance between initial position, initial position and final position, final position is called distance, sorry displacement. ठीक है, क्या कहते हैं इसको? displacement कहते हैं। Shortest distance between initial position and final position. ठीक है, आ रही बात समझ में? तो ये हमने देखा कि displacement क्या होता है। तो बेटे कभी भी आपको displacement निकालना हो तो आपको क्या करना है, जहां से आप चलना शुरू किए थे, जहां को आप चलना खत्म कर रहे हैं, दोनों पॉइंट को एक स्ट्रेट लाइन से जोड़ देनी है और उस स्ट्रेट लाइन का distance, उस स्ट्रेट लाइन का लेंथ देख लेना है, वही आपका क्या है, displacement है। वेल, ठीक है, तो कुछ बातें displacement के बारे में। सबसे पहली बात बेटा, ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। It is a vector quantity. Vector quantity क्या मतलब हुआ इसका? इसके पास यूनिट, मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन में भी है, है ना। It has magnitude and direction both, direction both. ठीक है, ये हो गया। दूसरी चीज देखो, अगर कोई वेक्टर क्वांटिटी होती है ना, तो उसको दिखाने का एक अलग तरीका होता है, उसको रिप्रेजेंट करने का एक अलग तरीका होता है। तो इसको अलग तरीके से हम क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। It is denoted by distance, या distance था तो वो सिर्फ स्केलर था, तो उसको हमने डी या एक्स से शो किया था, लेकिन ये वेक्टर है तो वेक्टर को हम एरो लगा देते हैं इसके ऊपर। ठीक है, कभी भी ऐसा लगा रहे तो आपको समझ जाना है वो क्या है, वेक्टर क्वांटिटी। वेक्टर क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए उसके ऊपर एरो लगाया जाता है। तो it is denoted by vector D और वेक्टर एक्स। बेटा बट आफ्टर ऑल ये है तो distance ही ना, शॉर्टेस्ट distance है, लेकिन distance ही है ना, तो ये भी क्या होगा बेटा, एसआई यूनिट इसका, its SI unit is metre, its SI unit is metre. ठीक है, क्या होगा, मीटर ही होगा। फिर इसका dimensional formula, its dimensional formula is, again बेटा है तो ये लेंथ ही ना, शॉर्टेस्ट लेंथ, बट लेंथ ही है ना, लेंथ को हम कैसे शो करेंगे, एल से, तो इसका डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा, एल, या फिर हम क्या लिख सकते हैं, M zero L T zero, हाँ ऐसा दिख सक, लिख सकते हैं। क्लियर? तो ये हो गया आपको वेक्टर क्वांटिटी के बारे में, हम्म, मतलब displacement के बारे में। अब सवाल उठता है कि हम displacement को निकालें कैसे, ठीक है, how to find displacement. ठीक है।
जैसे distance निकाला था, है ना, उसी तरीके से displacement कैसे निकालेंगे? How to find displacement, ठीक है, how to find displacement. तो देखो बेटा, एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। जैसे कि मान लो मैं कहता हूं कि आपने यहां से चलना शुरू किया, ए से बी को गए और आपने 12 मीटर चला, 12 मीटर चला। फिर आप क्या हुए, बी से इधर चले गए, स्ट्रेट है, ठीक है, बी से सी को चले गए और आप चले 5 मीटर, ठीक है। तो आपने शुरुआत कहां से की थी, ए से, और कहां पे एंड किया आपने, सी पे। हमें पता करना है displacement, displacement कितना है, ठीक है। तो बेटे displacement निकालने के लिए जैसा कि मैंने आपको बोला कि आपको ये देखना है कहां से शुरुआत की, तो ये हो गया आपका इनिशियल पोजीशन, इनिशियल पोजीशन, और कहां पे आपने एंड किया बेटा, यहां पे, तो ये आपका क्या हो गया, फाइनल पोजीशन। फिर मैंने क्या बोला आपको कि इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन को आपको क्या करना है, एक स्ट्रेट लाइन से जोड़ देनी है, है ना, आपने जोड़ दिया। अब इसका जो लेंथ है ना, यही आपका क्या है, displacement है। तो आपको इसका लेंथ निकालना है बेटा। तो अब वो अलग-अलग सिचुएशन में आपको अलग-अलग तरीका लगाना पड़ सकता है। जैसे कि इस सिचुएशन में हमें अच्छे से समझ में आ रहा है कि भाई ये 90 डिग्री है, ये 12 मीटर है, ये 5 मीटर है और ये इसके हाइपोटेनियस है। पाइथागोरस यूज करेंगे और आराम से आ जाएगा, है ना। तो 12 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर, तो यहाँ पर आपका displacement निकल करके आ रहा है बेटा स्क्वायर रूट 144 प्लस 25 कितना हो जाएगा बेटा 169, तो कितना होता है 13 मीटर। तो देखो यहाँ पर आपका displacement कितना निकल करके आ रहा है, 13 मीटर। वेल, अब इसी क्वेश्चन में अगर हमसे distance पूछा होता तो क्या होता, ठीक है। तो distance क्या होता बेटा, यहाँ पे distance, distance भी पूछा होता। तो distance के लिए आपको क्या करना था, सीधा सीधा है ना, आप पहले 12 मीटर चले फिर 5 मीटर चले, तो पहले 12 चले फिर 5 चले, भाई टोटल हमने 17 मीटर चला। तो देखो distance अलग है, displacement अलग है, displacement 13 मीटर है और distance 17 मीटर है। आ रही बात समझ में? तो distance मतलब जैसे जैसे आप गए हो वो सारी लेंथ, और displacement मतलब सीधा distance, स्ट्रेट लाइन distance, किसके किसके बीच में, इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच में, ठीक है। तो अच्छे से समझ में आ रहा है बेटा कि displacement कैसे फाइंड करना है। इसके कुछ और एग्जांपल्स करेंगे, है ना।
एग्जाम्पल, मान लो आपको बोला जाता है कि ये एक सर्कुलर ट्रैक है जिसका रेडियस कितना है, टेन मीटर है, ठीक है, जिसका रेडियस क्या है, टेन मीटर है। अगर मान लो आप यहाँ से चल करके, ए से चल करके यहाँ तक आ गए, बी तक, ऐसे आप गए, ठीक है, ए से बी तक चले गए, 90 मीटर, 90 डिग्री एंगल बना रहा है, है ना। तो ऑब्वियसली ये भी क्या है बेटा, रेडियस ही है, तो ये भी क्या होगा, दस मीटर ही होगा। अब अगर आपसे बोलते हैं कि ए से बी में आपने कितना displacement किया, displacement, तो क्या बोलोगे बेटा, displacement कितना किया? तो मैंने अभी आपको बताया कि आप देखो कि पहले चले कहाँ से थे, यहाँ से, और कहाँ पे हो अभी, यहाँ पे, तो ये इनिशियल हुआ और ये फाइनल हुआ। आपको क्या करना है बेटा, इसको स्ट्रेट लाइन से जोड़ना है, तो यही तो है आपका displacement. तो क्या बेटा ये 90 डिग्री है, ये 10 है, ये 10 है, तो यहाँ पर आप पाइथागोरस लगा सकते हो कि नहीं। तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट टेन का स्क्वायर प्लस टेन का स्क्वायर, तो क्या हो गया बेटा, टू टाइम्स टेन का स्क्वायर, टेन क्या आ गया बाहर, अंदर क्या बच गया रूट टू, तो कितना हो गया displacement बेटा, टेन रूट टू मीटर, ठीक है, कितना displacement हो गया, टेन रूट टू मीटर हो गया। आगे बात समझ में, इस तरीके से आप कर सकते हो। अनदर एग्जांपल ले सकते हैं हम, मान लो मैंने बोला कि भाई ये एक स्क्वायर फील्ड है, इस स्क्वायर फील्ड में ये ए है, ये बी है, ये सी है, टेन मीटर इसका साइड लेंथ है, कोई ए से सी को जाता है, ठीक है, ए से सी को जाता है, तो displacement निकालना है, displacement from A to C, ठीक है, ये चीज निकालना है। तो बेटा मैंने बार बार बोला है, आप ये देखो कहाँ से शुरू किया और कहाँ पे हो, तो ये इनिशियल और ये फाइनल, इसको आपको जोड़ना है, ठीक है बेटा। तो ये लगा निकालना है, आपको पता है ये एंगल 90 डिग्री होता है स्क्वायर के केस में, ये 10 है, ये 10 है, अगेन आप पाइथागोरस लगाओगे और ये आ जाएगा टेन रूट टू। यहाँ से भी आपने क्या किया, displacement निकाल लिया, है ना बेटे, क्या किया आपने, distance, अ, displacement निकाल लिया, ठीक है। तो आराम से आप क्या कर सकते हो, displacement निकाल सकते हो। इसकी और एक वैरायटी होती है बेटा क्वेश्चन का, जैसे कि बोलेगा कि डायरेक्शन वाले क्वेश्चंस, इसमें क्या कहेगा कि like Ram travels three metre towards east, towards east, then then 4 meter towards north, north, then find his distance and displacement, distance and displacement. ठीक है, तो बेटे कैसे सॉल्व करेंगे ऐसे सवाल को? तो जब भी डायरेक्शन वाले आंसर, अ, क्वेश्चंस आए बेटा, सबसे पहले डायरेक्शन ड्रॉ कर लिया करो, है ना, ये सबको पता होना चाहिए। इधर क्या होता है, नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, ये ईस्ट होता है और ये वेस्ट होता है। तो जैसा कि क्वेश्चन में कहा गया है कि आपको पहले किधर चलना है, देखो 3 मीटर टुवर्ड्स ईस्ट, तो ईस्ट इस तरफ है बेटा, तो आप 3 मीटर इस तरफ चल लो, यहाँ तक आ गए मान लो 3 मीटर। फिर आपको क्या मिलता है, 4 मीटर टुवर्ड्स नॉर्थ, नॉर्थ किधर है देखो इस तरफ है, तो आप 4 मीटर इधर चले जाओ, 4 मीटर नॉर्थ चले गए। तो आप चले थे यहाँ से बेटा और यहाँ को गए, आपको क्या निकालना है, displacement निकालना है और distance निकालना है। तो distance इजीली फाइंड कर सकते हैं हम। distance के लिए पहले 3 चले फिर 4 चले, तो 3 प्लस 4 क्या हो गया बेटा, 7 मीटर हो गया। लेकिन displacement के लिए क्या करना है सर, इसको सीधा सीधा जोड़ना है। यहाँ ये 90 डिग्री दिख रहा है, 3 है 4 है, पाइथागोरस लगाएँगे 5 आएगा, तो displacement कितना हो गया बेटे, 5 मीटर हो गया, 5 मीटर। ठीक है, distance कितना था, 7 मीटर। आ रही बात समझ में? तो इस तरीके से आपको displacement के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। ओके, अब आप देखोगे कि distance और displacement के बीच में सिमिलरिटीज थी, है ना, और कुछ, अ, वो भी हैं, डिफरेंसेस भी हैं। ठीक है, तो हम इसके सिमिलरिटीज और डिफरेंसेस की बात करेंगे। ठीक है, तो difference between, difference between distance and displacement, distance and displacement. ठीक है, difference between distance and displacement क्या है? तो एक तरफ हमने क्या ले लिया, distance ले लिया, सॉरी distance ले लिया, और एक तरफ हम क्या ले लें, displacement ले लें।
पार्टीशन कर लिया हमने। फर्स्ट पॉइंट, distance क्या था बेटा? distance क्या था? Total length of path, total length of path distance कहलाता है। और ये क्या चीज था? Shortest, shortest length of path, length of path क्या होता है? displacement होता है। दूसरी चीज ये क्या था बेटा? स्केलर क्वांटिटी था, स्केलर क्वांटिटी था। और ये क्या है? वेक्टर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है ना बेटे। तीसरी चीज, तीसरी चीज कि distance जो है वो हमेशा अगर आपने लोकेशन चेंज किया है तो ये हमेशा जीरो से बड़ा ही होगा। If location is changed, if location is changed, it can never be zero. तो फिर ये जीरो नहीं हो सकता या नेगेटिव तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, जीरो और नेगेटिव। लेकिन displacement क्या है? कुछ भी हो सकता है। It can be zero, positive और नेगेटिव, और नेगेटिव, है ना। अब इसके पीछे मैं क्या रीजन है, ठीक है, तो इसको समझने के लिए समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, क्यों बोल रहा हूँ ऐसा। मान लो आपने ये पॉइंट से स्टार्ट किया है ना, आप यहाँ को गए तो आप चले ना भाई, इतना distance तो चले, ठीक है, तो आपने लोकेशन चेंज किया तो distance हुआ, distance कितना हुआ भाई, तो कुछ तो हुआ आया, मान लो पांच मीटर चला तो आपने पांच मीटर हुआ आपका distance, है ना बेटा। अब ये पांच मीटर पॉजिटिव वैल्यू है, जीरो नहीं हो सकता, नेगेटिव भी नहीं हो सकता। नेगेटिव क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि सिर्फ मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता है, ठीक है, डायरेक्शन पॉजिटिव नेगेटिव होता है, तो ये कभी भी नेगेटिव या जीरो नहीं हो सकता। लेकिन अगर मान लो आप ऐसा वापस चल करके यहीं पे आ गए, यहां से यहां गए और फिर यहां से यहां आ गए, तो बेटा आपका इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन क्या हो गया? वही हो गया। जब आपका इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन वही हो गया तो आपका वेलोसिटी, अ, displacement क्या हो गया? जीरो, है ना। displacement जीरो हो जाता है, लेकिन distance क्या हुआ? पांच मीटर जाने का, पांच मीटर आने का, दस मीटर, distance वापस जीरो नहीं हुआ, displacement वापस से जीरो हो सकता है। इसलिए मैंने कहा कि एक बार लोकेशन चेंज हुआ, ठीक है, एक बार लोकेशन चेंज हुआ तो फिर distance.
जो है वो दोबारा ज़ीरो नहीं हो सकता और निगेटिव तो कभी भी नहीं हो सकता, ठीक है? लेकिन displacement क्या हो सकता है? देखो आपको ज़ीरो भी आया, सिर्फ़ इधर चला था तो बेटा पाँच मीटर पॉजिटिव इस डायरेक्शन को, डायरेक्शन हमारे ऊपर है, हमने किधर डायरेक्शन लिया, इस डायरेक्शन को लिया तो पॉजिटिव आएगा, अगर इधर चले जाता निगेटिव डायरेक्शन में तो ये माइनस में हो जाता, तो इसलिए ये पॉजिटिव भी हो सकता है, ज़ीरो भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है? तीसरा पॉइंट आपको समझ में आया। फोर्थ, जैसा कि आप देखो क्वेश्चन, ये क्या है, डेफिनेशन क्या है, ये क्या है टोटल लेंथ ऑफ पाथ और ये क्या है shortest length of path, shortest length of path. तो ये ऑलरेडी क्या है, शॉर्टेस्ट है, ऑलरेडी क्या है, शॉर्टेस्ट है। जैसे हमने पीछे एग्जांपल लिया था ए होम और स्कूल का, होम और स्कूल का, तो आपने क्या देखा बेटा, एक छोटा वाला पाथ था, एक घुमा फिरा के वाला पाथ था और एक बहुत ही ज्यादा घुमा के फिरा के पाथ था। तो बेटा अगर मैंने ये वाला रास्ता फॉलो किया तो मेरा रास्ता भी वही है और शॉर्टेस्ट लेंथ भी वही है, है ना। तो इस सिचुएशन में क्या हो जाएगा, मेरा distance और displacement दोनों सेम हो जाएगा। लेकिन इस वाले रास्ते में मेरा डिस्प्लेस distance क्या है, काफी ज्यादा है और distance मेरा, displacement क्या है मेरा काफी कम है। इसमें भी जाएँगे तो मेरा distance ज्यादा है लेकिन displacement कम है। तो क्या देख रहे हो बेटा, हर सिचुएशन में, हर सिचुएशन में या तो distance बड़ा होगा, इसमें इसमें क्या था, distance बड़ा था और इस वाले में क्या है, distance बराबर है displacement के, है ना। क्यों भाई, क्यों? क्योंकि displacement का डेफिनेशन ही यही है, सबसे शॉर्टेस्ट लेंथ होता है, तो distance कभी भी इससे छोटा नहीं हो सकता। तो distance जो है वो हमेशा क्या होता है बेटा, is always greater than, greater than और इक्वल टू displacement, ठीक है। इसको मैथमेटिकल टर्म्स में बोलो तो distance जो होता है, है ना, ग्रेटर का सिंबल ऐसा होता है बेटा, इक्वल टू का ऐसा, तो distance is greater than equal to displacement, ठीक है, ऐसा लिख लोगे। इसी तरीके से इस वाले में फोर्थ पॉइंट क्या हो जाएगा, displacement क्या है, ऑलवेज छोटा है, displacement is always smaller than और इक्वल टू distance. इसका उल्टा कर दिया हमने, है ना। तो क्या हो जाएगा, displacement को देखेंगे तो displacement हमेशा छोटा होगा या बराबर होगा distance के, ठीक है। तो ये कुछ डिफरेंसेस होते हैं बेटा distance और displacement के बीच में, है ना। displacement ज़ीरो हो सकता है, कभी ज़ीरो हो सकता है जब घूम फिर के उसी जगह पर आ गया, लेकिन distance वापस से ज़ीरो नहीं होगा, ठीक है बेटा। आ रही बात समझ में?
देखो, आप अगर कोई गाड़ी वगैरह चलाते हो, है ना, स्कूटी, कार, तो उसमें एक मीटर लगी होती है, ठीक है, जो आपने कितना distance चला, आज कितना ट्रेवल किया, या अब तक आपकी गाड़ी कितनी चल चुकी है, ये बताता है, ठीक है। तो वो कहलाता है बेटा ओडोमीटर। तो ओडोमीटर क्या है, क्या बताता है? अगर आपसे पूछे कि ओडोमीटर क्या बताता है, distance बताता है कि displacement बताता है, तो ध्यान रखना बेटा ये distance बताता है, ठीक है। क्या बताता है? distance बताता है, ओडोमीटर distance बताता है, ठीक है। तो चलो बेटा, हमने आज सीखा distance और displacement के बारे में, ठीक है। तो आज की सभा हम लोग यहीं समाप्त करते हैं।